GES समिट से पीछे हटी दीपिका पादुकोण, नाम वापस लिया। पद्मावती विवाद के बीच दीपिका पादुकोण ने हैदराबाद में 28 नवंबर को होने वाले ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट यानी वैश्विक उद्यमिता सम्मेलन GES से अपना नाम वापस ले लिया है। इस सम्मेलन की शुरुआत 28 नवंबर को होगी। इस समिट में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की बेटी इंवाका और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी शामिल होंगे। मीडिया में जारी रिपोर्ट के मुताबिक एक अधिकारी ने कहा गया है कि दीपिका पादुकोण ने इस समिट से अपना नाम वापस ले लिया है, जबकि उन्होंने पहले इस कार्यक्रम के लिए हां भर दी थी। समिट में दीपिका को हॉलीवुड टू नोलीवुड टू बॉलीवुड द पाथ टू मूवी मेकिंग टॉपिक पर अपने विचार रखने थे। त्रश्वस् को भारत और अमेरिका मिलकर आयोजित कर रहे हैं। थीम वुमन फस्र्ट, प्रॉस्पेरिटी फॉर ऑल रखी गई है। समिट में दुनिया भर से करीब 1500 उद्यमी, निवेशक और पारिस्थितिक तंत्र समर्थक हिस्सा ले जा रहे हैं। समिट करीब तीन दिन चलेगी। कयास यह लगाए जा रहे हैं कि पद्मावती के विरोध के चलते दीपिका ने यह फैसला लिया है। पूरे देश में राजपूत समाज पद्मावती फिल्म का विरोध कर रहे हैं। मध्य प्रदेश में तो फिल्म रिलीज नहीं करने की बात कही जा रही है। मुख्यमंत्री खुद पद्मावती के खिलाफ उतर आए हैं, जबकि राजस्थान में तो पद्मावती के खिलाफ गुस्सा अपने चरम पर है। गुजरात में इस विरोध को बीजेपी ने पूरा समर्थन दिया है, जबकि पूरा बॉलीवुड पद्मावती के समर्थन में खड़ा है। पद्मावती को खिलाफ विरोध को शबाना आजमी ने राजनीतिक साजिश करार दिया है। उन्होंने बीजेपी सरकार को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया है। इसके अलावा बॉलीवुड के सभी बड़े स्टार संजय लीला भंसाली का समर्थन कर चुके हैं। शबाना आजमी ने कहा कि यह सारा विरोध वोटों की राजनीति के लिए किया जा रहा है। शबाना आजमी ने केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड सीबीएफसी द्वारा फिल्म को प्रमाण पत्र देने में देरी को राजनीति से प्रेरित बताया। साथ ही उन्होंने केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी पर निशाना साधते हुए कहा कि एक तरफ तो आप अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म समारोह आईएफएफआई की तैयारी कर रहे हो और दूसरी तरफ फिल्म के विरोध पर चुप्पी साधे हुए हो। राजस्थान, गुजरात जैसे राज्यों में फिल्म पद्मावती के विरोध को लेकर शबाना आजमी ने कहा कि यह सब चुनावी फायदे के लिए किया जा रहा है। फिल्म मेकर्स व प्रोड्यूसर्स कंपनी वाईकॉम 18 ने मूवी की रिलीज डेट को खिसका दिया है। ये फिल्म अब 1 दिसंबर को रिलीज नहीं होगी। बताया जा रहा है कि मूवी की रिलीज डेट अब आगे बढ़ा दी गई है, परंतु ये फाइनल नहीं हुआ है कि ये सिनेमा हॉल्स में कब दस्तक देगी। चित्तौड़गढ़ के राजा रतन सिंह और उनकी पत्नी पद्मावती पर बनी पद्मावती फिल्म को लेकर राजपूत समाज में रोष है। राजपूत समाज को फिल्म के उस सीन पर ऐतराज है जिसमें रानी पद्मावती को अलाउद्दीन खिलजी के साथ दिखाया है। इस सीन पर फिल्म के डायरेक्टर संजय लीला भंसाली का कहना है कि यह ड्रीम सीक्वेंस है, जबकि राजपूत समाज का कहना है कि सपने में भी पद्मावती जैसी वीरांगना को खिलजी के साथ नहीं देख सकते। इतिहासकारों के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी ने रानी पद्मावती की खूबसूरती पर मंत्रमुग्ध होकर चित्तौड़गढ़ के किले पर आक्रमण कर दिया था। इस जंग में राजा रतन सिंह को अपने प्राण की आहुति देनी पड़ी थी, जबकि रानी पद्मावती ने हजारों दासियों के साथ जौहर कर लिया था।